Hello guys, so new question uh, on Newton Raphson method. Find the Newton's method the real root of the equation three x equal cos x plus one. So यहाँ पे हमारा फंक्शन होगा, तो इसको हमने लिख दिया यहाँ पे f x equal three x minus cos x minus one, ठीक है। सो यहाँ पे माइनस का हो जाएगा। अब हमने क्या करना है, इसका डेरिवेटिव लेना है, तो ये आपको हो जाना है three plus sin x, x because x का वन हो जाएगा एंड इसका माइनस साइन एक्स हो जाएगा, तो प्लस लगा देंगे यहाँ पर। अब हमें क्या करना होता है, इसमें एक्स not की वैल्यू को फाइंड करना होता है। उसके लिए हमने क्या करना है, इसमें वैल्यू को पुट करके देखना है कि हमको नेगेटिव पॉजिटिव कहाँ पे वैल्यू मिलेंगी। तो मैंने यहाँ पे पहले एफ not की वैल्यू को पुट किया, तो हम इसमें x equal zero put करेंगे, तो आपको हमें वैल्यू मिल जाएगी minus two which is negative, ठीक है। अब हमने लगाना है वैल्यू को वन, तो वन पुट करने पर आपको यहाँ पे जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी one point four five nine seven. कैसी के थ्रू आप इसको सॉल्व कीजिएगा, आपको ये वैल्यू मिल जाएगा, तो ये आपका पॉजिटिव आ जाएगा। अब बात यह है कि हमने यहाँ पे रूट्स के, इसका जो एक्स not की वैल्यू लेनी है वो क्या लेना है, तो हमें वैल्यू लेना होगा जीरो एंड वन के बीच में। सो जीरो एंड वन के बीच में हम देखेंगे कि जो वैल्यू आई है वो किसके नियर I है, तो यहाँ पे आपके वन के कुछ आसपास दिख रही है, तो आप यहाँ पे एक्स not को कुछ भी ले सकते हैं, जीरो पॉइंट फाइव ले सकते हैं, जीरो पॉइंट सिक्स ले सकते हैं, जीरो पॉइंट सेवन ले सकते हैं, कुछ पे भी लेकर आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि आंसर हमारे ऑलमोस्ट अप्रोक्सीमेशन में भी शो होते हैं। तो हमने यहाँ पे देखिए एक्स not की वैल्यू को जीरो पॉइंट सिक्स ले लेना है मिडिल का। तो अब हमने देखिए यहाँ पे x naught equal zero point six को फिक्स कर दिया कि जीरो पॉइंट सिक्स है एक्स not. अब देखिए आपको जो फॉर्मूला होता है Newton iteration formula, वो होता है x n plus one equal x n minus f of x n over f dash x n. अब यहाँ पर हमने क्या करना है, इस इक्वेशन में n equal to zero put करना है। तब n equal to जब जिसमें जीरो पुट करेंगे तो आपको मिलेगा x one equal x naught minus f x naught over f dash x naught. अब आपके पास जो वैल्यू एफ एक्स की है, मतलब जो फंक्शन है, वहां पे आपने क्या करना है, यहाँ पे x की जगह पर एक्स not को पुट कर देना है। तो जैसे ही आप x पे एक्स not को पुट करेंगे, so it will be three x naught minus two cos x naught and minus one, ये माइनस आएगा यहाँ पर, then it will be three plus sine x naught. अब आपको क्या करना है, पे एल सी एम लेंगे आप इसका, तो आपको एल सी एम लेकर क्या मिल जाएगा, आपको एल सी एम लेके मिलेगा थ्री एक्स not, देखिए three x naught and x naught sine x naught minus, अंदर हमने इसमें मल्टीप्लीकेशन कर देंगे, so it will be minus three x naught plus cos x naught and plus one, plus का हो जाना है ये, अपॉन में आपके पास आ जाएगा three plus sine x naught. देखिए ये टर्म इससे कैंसिल होकर आपको मिल जाएगा x naught sine x naught plus this. ये हमारी वैल्यू किसकी आएगी, एक्स वन की। अब जस्ट आपको क्या करना है कि जो एक्स not हमने यहाँ पे एज्यूम किया हुआ है जीरो पॉइंट सिक्स, हमने इसकी वैल्यू को यहाँ पे पुट कर देना है एक्स not की जगह पर। तो जहां जहां भी आपके पास एक्स not होगा आपने वैल्यू को पुट करना है। तो देखिए आपका हो जाएगा zero point six into sine zero point six plus cos zero point six plus one over three plus sine zero point six. अब इसको हम सॉल्व करेंगे साइंटिफिक कैलसी के थ्रू, तो आपको यहाँ से इसकी जो एक्स वन की वैल्यू मिलेगी वो फाइनली क्या मिल जाएगी, इसकी वैल्यू आएगी आपकी zero point six zero seven one. अब ये हम कब तक सॉल्व करते हैं अपने आइटरेशन को सॉल्व, जब तक हमारी वैल्यू जो ये x one x two x three whatever जो सब तक हमारी वैल्यू सेम नहीं आ जाए। अब हमने यहाँ पे क्या करना है, n equal to two put करना है फर्स्ट इक्वेशन में, जो हमारी मेन जो फॉर्मूला है उसमें। तो put the value n equal one in equation first, जो मैंने उसको फर्स्ट लिया हुआ है। अब जब आप इसमें वैल्यू को पुट करेंगे तो आपको नेक्स्ट आइटरेशन क्या मिलेगा, सी यहाँ पे हो जाएगा x two equal x one minus f of x one over f dash x one. ठीक है, सो जो भी फंक्शन है वहां पे हमने क्या करना है, एक्स वन की वैल्यू में एक्स वन लगा देना है और एक्स वन की जो वैल्यू में पे एज्यूम करेंगे हमारी एक्स वन हम क्या लेंगे zero point six zero seven one. अब एक्स not से हमारी कोई भी आ, मतलब नहीं है यहाँ पर। सो, जैसे ही आप इसमें वैल्यू को इसी टाइप से आप एक काम भी कर सकते हैं, यहाँ पे सिर्फ एक्स वन को रिप्लेस कर सकते हैं एक्स not की जगह पर और जस्ट इस वैल्यू को पुट करके आप इसका आंसर फाइंड कर सकते हैं। तो आपकी जो यहाँ पे एक्स टू की जो वैल्यू आएगी फाइंड कर सॉल्व करने के बाद आपको मिलेगा zero point six zero seven one. अब देखिए आप क्लियरली यहाँ पे देख रहे हैं कि x one equal x two आ गया, तो आपको आगे प्रोसीड करना ही नहीं है, यही आपका इसका आंसर हो जाएगा। आप फाइनली इसका आंसर लिख सकते हैं कि hence the desired root is zero point six zero seven one correct to four decimal places. ठीक है, बाई चांस अगर आपका ये आंसर सेम नहीं आता तो हमें इसमें नेक्स्ट आइटरेशन फाइंड करना होता। हो सकता है कभी कभी आंसर नहीं मिलता टू थ्री फोर भी, बट कहीं ना कहीं जाके हमारा आंसर सेम आएगा ही आएगा। तो ये लकली हमारा इसमें टू आइटरेशन में ही फाइंड हो गया, अदरवाइज हमको इसको और आगे प्रोसीड करना होता। ओके।